तो वो दो लाख के ऊपर अब कोई टैक्स नहीं लगेगा तो हर फैमिली की नीचे से ही डिस्पोजेबल इनकम बढ़ जाएगी।
तो मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव आके आने से भी किसान एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रेड कर सकेंगे। This is a big benefit. इससे गवर्नमेंट की आय बढ़ेगी और क्या बढ़ेगा इससे।
आज एक फरवरी 2023 है। तमाम आम जनता की जो बजट पे आँखें गड़ी हुई हैं कि इसमें हमारे लिए क्या निकल के आएगा। तो गरीब है, किसान है और तमाम ऐसी गृहिणियाँ हैं जो घर में घरेलू गैस चलाती हैं, खाना बनाती हैं, इत्यादि इत्यादि। तो तमाम लोगों की जो आशाएँ जुड़ी हुई हैं, सबसे बड़ा मुद्दा ये भी है शिक्षा, एजुकेशन। इसमें उन छात्रों को क्या मिलेगा जो घरों से पैसा लेकर के यहाँ पर गुजारा बसर कर रहे हैं। तो इसी पर एक्सपर्ट्स की राय जानते हैं और कितना भारत जुड़ पाएगा इस बजट से, उस पर भी राय जानते हैं। तो अभी हमारे साथ है सर, पहले अपना परिचय दीजिए।
मैं सीए मनमोहन खेमका आ, मैं प्रैक्टिस करता हूँ एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट। आज सीए विचार मंच के तत्वाधान में हमने एक कार्यक्रम किया live viewing of budget union budget 2023 and discussion immediate discussion. और सभी बड़े उत्साहित चार्टर्ड अकाउंटेंट, वकील, MBA finance, company secretaries, cost accountants, एक लार्ज नंबर ऑफ प्रोफेशनल्स ने आज इस परिचर्चा में भाग लिया। आ, मैडम ने जो बजट आज madam Nirmala honourable finance minister madam Nirmala Sitharaman ji ने आज जो बजट अमृतकाल का पहला बजट जो आज पेश किया, उससे समस्त देशवासियों को जिस तरीके से आशा है, ऐसे ही प्रोफेशनल्स भी बड़ी उत्सुकता से इस बजट को देख रहे हैं। और उसके बाद हमने ये पाया बजट का पूरा स्पीच मैडम की सुनने के बाद कि एक ग्रोथ ओरिएंटेड इंक्लूसिव ग्रोथ, जिसमें किसानों के लिए भी, नीचे मजदूर तबके के लिए भी, सेल्फ हेल्प ग्रुप, महिलाओं के एम्पावरमेंट के लिए, न केवल उनके इकोनॉमिक एम्पावरमेंट के लिए, उनकी टोटल ओवरऑल भागीदारी पूरे समाज के कार्य में उस पूरे बजट का फोकस है। जहां पर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की और इंटरनेशनल मल्टीनेशनल कंपनीज के साथ में मिलकर के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में जहां पूरे देश की ग्रोथ के लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात हो रही है, वहां पर हमने ये भी देखा कि गांव के लेवल पे, तालुका के लेवल पे, जिले के लेवल पे भी जिस तरीके से हर व्यक्ति को economically empower and self help earning group बनाने के लिए बजट का फोकस है, वो अपने आप में काबिल तारीफ है। टैक्स प्रपोजल्स में भी मैडम निर्मला सीतारमन जी ने कुछ रिलीफ्स देने की कोशिश की है।
और रैशनलाइजेशन बहुत जगह पे जो बहुत सारी एनोमलीज चल रही थी टैक्स लॉज में, उनको भी एज पास्ट इस बार भी उनमें से बहुत सारी एनोमलीज को रैशनलाइज करने का प्रयास किया गया है। तो बहुत ग्रोथ ओरिएंटेड बजट है, हम तो ऐसा ही कहेंगे।
लेकिन आ, सर जो आम जनता है, जो 80 परसेंट जनता है जो लगातार इस चीज़ों से जूझ रही है, महँगाई से लगातार उन पर महँगाई की मार पड़ रही है, बेरोजगारी है, उसके लिए कितनी राहत है इसमें?
देखिए, महँगाई आज केवल हिंदुस्तान में नहीं है। जब हम महँगाई की बात करते हैं तो हमें संदर्भ की चर्चा करके बात करनी पड़ेगी। पिछले दो साल में जिस तरीके से कोविड महामारी ने पूरे विश्व को अपनी चपेट में लिया है और उसके बाद ये यूक्रेन का जो महायुद्ध पिछले एक साल से चालू है, अगर हम अपने बहुत ज़्यादा दूर ना जाएँ और अपनी नेबरिंग कंट्रीज़ को ही देखें तो वो महँगाई और बेरोजगारी के चलते हुए इन दोनों इवेंट इसके मार के बाद, इन दोनों गतिविधियों की मार के बाद जिस तरीके से वो इस समय धराशायी हुए हुए खड़े हैं, उस समय में इंटरनेशनल ग्रोथ एजेंसीज जो फोरकास्ट कर रही हैं वो आज भी इंडिया को 6.1 परसेंट जीडीपी की फोरकास्ट कर रही हैं, जो वर्ल्ड में सबसे हाईएस्ट है, जबकि यूएस और चाइना की ग्रोथ फोरकास्ट भी हमसे काफ़ी नीचे है। तो मैं समझता हूं कि हम एक डेवलपिंग कंट्री हैं, बहुत तेज़ी से ये कोविड पेंडेमिक के बाद भी और ये यूक्रेन के बाद भी हम अपनी महंगाई को बहुत कंट्रोल में रखे हुए हैं, डेफिसिट फाइनेंसिंग को भी कंट्रोल में रखे हुए हैं। अदरवाइज जो और दूसरी डेवलपिंग नेबरिंग कंट्रीज हैं वो तो इकोनॉमिक कोलैप्स के ऊपर खड़ी हुई हैं। तो मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बहुत गवर्नमेंट का अच्छा प्रयास है। 80 करोड़ जनता को दो साल से फ्री राशन देना only with the help of only with the funding of the central government, ये अपने आप में पूरे विश्व में एक इकलौता एग्जाम्पल है। पूरे विश्व में इतना बड़ा हेल्प प्रोग्राम कहीं नहीं चला है।
आप हेल्प प्रोग्राम की बात करें, लेकिन वो जो अनाज की जब जांच परख परख की गई तो सड़ा गला अनाज मिला, वो चावल खराब मिले, गेहूं इतना खराब वाला क्वालिटी का मिला हुआ उनको, और पाँच किलो अनाज से उनका कैसे गुजारा बसर चलेगा? मैंने तमाम लोगों से उनकी राय जानी, तमाम ऐसी बस्तियों में मैं गई, लोगों से बात की, तो उनका गुजारा बसर तो चल ही नहीं रहा है, उसमें ऑयल तक नहीं मिल रहा है। एक पाँच किलो अनाज से अगर दस लोग मेंबर हैं तो कैसे उनका गुजारा बसर चल जाएगा, और कैसे गवर्नमेंट अपने आप को इस पे लेवल पे बताती है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं?
इसमें आपका थोड़ा सा मुझे लगता है मिस इन्फॉर्मेशन है। पाँच किलो अनाज पर पर्सन दिया जा रहा है, पर राशन कार्ड नहीं है। पाँच किलो अनाज, एक किलो दाल पर पर्सन है और एक लीटर तेल। और ये किसी भी एक पर्सन के लिए एक महीने के लिए इतना अनाज फ्री में मिलना अपने आप में बहुत सफिशिएंट है।
पर पर्सन तो कहीं पर भी नहीं मिल रहा है सर। मैं मैंने मैंने खुद खुद जांचा है, खुद मैं गई थी एक बार स्कूल में।
नहीं, ये पर पर्सन आप अगर कोई, अगर आपके पास पास कोई अपवाद हो तो हम अपने माध्यम से इस तरीके के विषयों की जांच करवा सकते हैं और प्रॉपर रिलीफ मैकेनिज्म उसमें प्रोवाइड किया जा सकता है। लेकिन जब पाँच किलो अनाज की बात की जा रही है तो ये पर पर्सन के लिए बात की जा रहा है।
आप पर पर्सन बात करें तो यानी इसमें बहुत बड़ी गड़बड़ झाला हो रहा है।
नहीं, मैं ऐसा नहीं मानता कि कोई गड़बड़ झाला हो रहा है।
क्योंकि क्योंकि जब मैंने लोगों से बात करी है तो पर पर्सन नहीं मिल रहा है लोगों को मेंबर के
देखिए, ये तो आपको राशन कार्ड की बिलिंग चेक करनी पड़ेगी और आज हम शायद बजट पे चर्चा करें तो ज़्यादा है।
बजट पे चर्चा करेंगे क्योंकि जैसे एक रुपया, जैसे रुपया गिरा है वैसे ही धराशायी हो गया अडानी। तो अभी क्या बजट के चलते ही अडानी का भी जो है शेयर इसलिए गिर गया है?
नहीं, देखिए, दो बातें अलग अलग हैं। अडानी साहब इस देश के एक बहुत बड़े उद्योगपति समूह हैं और उनका देश की ग्रोथ में बहुत योगदान है, जैसे कि और दूसरे इंडस्ट्रियल हाउसेस का है। ये इस तरीके की जो रिपोर्ट्स की आप चर्चा कर रही हैं, इस तरीके की रिपोर्ट्स अनेका अनेक टाइम पे अनेका अनेक उद्योगपतियों के अगेंस्ट में आती रहती है। जांच एजेंसियां इसका निष्पक्ष जांच करेंगी। जो भी आरोप लगाए गए हैं हिडनबर्ग के द्वारा, उनकी पूर्णतः जांच होगी। हमारे यहाँ आपको पता है जुडिशियल डिलीवरी मैकेनिज्म कितना निष्पक्ष है और सब इंडिपेंडेंट एजेंसियों के थ्रू जांच होगी। अगर कोई जांच में गड़बड़ी पाई जाएगी तो उसका law will take its own course, इसमें कोई बात नहीं है। हालांकि मैं ऐसा समझता हूं कि जिस ग्रुप ने ये रिपोर्ट दी है वो अपने आप में कोई इंडिपेंडेंट न्यूज एजेंसी नहीं है, वो एक स्टेक होल्डर है इस न्यूज़ के लिए। तो उनकी न्यूज़ कितनी बायस्ड है या कितनी आर्टिकुलेटेड है, इसके लिए उसकी न्यूज़ के ऊपर, उसकी रिपोर्ट के ऊपर एक डिटेल्ड समीक्षा होने की ज़रूरत है।
तो तमाम मीडिया तो सर यही दिखा रहा है।
क्योंकि ये ऐसा माना जाता है, ऐसा माना नहीं जा रहा, बल्कि वो ये क्लेम भी कर रहे हैं कि हम पहले रिसर्च करते हैं, फिर शॉर्ट सेलिंग करते हैं और फिर हम उसका अपने ऊपर प्रॉफिट जनरेशन करते हैं। इस तरीके का उनका बिजनेस मॉडल है।
निर्मला सीतारमन ने क्या कहेंगे सर?
देखिए, हमने इस पे पूरी उनके माइक्रो मैक्रो सब इश्यूज पे, बजट प्रपोजल्स पे चर्चा करी है और हमें ये ऐसा लगता है कि ये ग्रोथ ओरिएंटेड बजट है और अमृत काल का पहला बजट हमें डेवलपिंग कंट्री से डेवलप्ड नेशन में 25 साल की तरह तरफ के 25 साल में किस तरह ले जाएगा, ये अपने आप में एक संपूर्ण उसके लिए एक पहला पायदान है।
तो क्या लग रहा है सर जिस प्रकार से ये बजट
तो मेरे कुछ और साथी भी अपना दें, देना चाह रहे होंगे
हाँ जी।
सर एजुकेशन एजुकेशन में कितनी राहत मिलेगी छात्रों को शिक्षा में, जिस तरीके से वो यहाँ पर रहते हैं?
तो
कोई अगर एक छात्र है दस हज़ार घर से अगर आता है तो उसी में उसको बिजली, पानी और घर का भी रेंट देखना है, खाना पीना भी देखना है, मेडिकल भी देखना है, तो उसमें कितनी राहत मिलेगी छात्रों को?
मैडम, पहले तो ये जैसे जब कहा गया कि इस बार टैक्स में काफ़ी रिलीफ मिली है एट द लोअर क्लास. पहले पाँच लाख तक की एनुअल इनकम थी वो टैक्स फ्री हो जाती थी ऑटोमेटिकली, अब वो सात लाख कर दी गई है। तो वो दो लाख के ऊपर अब कोई टैक्स नहीं लगेगा, तो हर फैमिली की नीचे से ही डिस्पोजेबल इनकम बढ़ जाएगी। तो हर फैमिली के पास खर्चा करने के लिए, चाहे वो एजुकेशन पे करना है, चाहे वो हेल्थ पे करना है, वो खर्चा करने के लिए के उनके पास पैसा बचेगा सबके पास। जब टैक्स कम लगेगा तो पैसा बचेगा, जब पैसा बचेगा तो वो चाहे एजुकेशन में खर्च होगा, चाहे वो हेल्थ में खर्च होगा, तो सब लोगों को एक सहूलियत तो मिलेगी ही मिलेगी। और दूसरे लेवल पे जब ये माइक्रो लेवल पे जब काम किए जा रहे हैं कि हम वेरियस एजेंसीज़ के लिए, वेरियस स्कीम्स के लिए पैसा आ रहा है, जैसा कि अभी ये खेमका जी ने कहा है कि जैसे पहले अनाउंस भी किया है कि 83 करोड़ लोगों को अगर फ्री राशन दिया गया पिछले दो साल से और आगे भी एक साल के लिए उसको अश्योर किया गया है थ्रू डिफरेंट स्कीम, तो मेरा ख्याल है कि सारे वर्ल्ड में इससे बड़ी स्कीम तो हमने सुनी नहीं कि 83 करोड़ 83 करोड़ अगर हम देखें तो मेरे ख्याल पूरे वर्ल्ड का वन फोर्थ पॉपुलेशन मेरा ख्याल है या उससे ज़्यादा ही होगी। अगर उतनी बड़ी पॉपुलेशन को हमारा देश या हमारे देश की गवर्नमेंट पिछले दो साल से पूरा राशन पानी जो people who are below the poverty line या इकोनॉमिकली वीकर हैं, अगर दो साल के जब कोविड था सब कुछ करके भी इफ़ हमारी गवर्नमेंट उनको फीड कर रही है और अगले साल का भी प्रोविज़न कर दी है 2024 तक की, तो इससे बड़ी तो मेरा ख्याल है कोई अचीवमेंट हो नहीं सकती। और उसके बावजूद इतना खर्चा वेलफेयर पे करने के बावजूद भी वी आर ग्रोइंग इकोनॉमिकली और आगे भी इवन के मतलब कि हमारी गवर्नमेंट की तो छोड़िए, जैसे इन्होंने कहा कि वर्ल्ड की दूसरी एजेंसीज भी ये कहती है कि अगले साल भी हमारी जो ग्रोथ है वो 6.1 तो होनी ही होनी है। अब ज़्यादा होती है कम होती है that is different issue, but इतनी ग्रोथ तो एश्योर्ड ही है। तो it means we are on the right track. कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, but we are on the right track. अर्थव्यवस्था पे पॉजिटिव असर ही पड़ेगा क्योंकि इतना जो कैपेक्स जो खर्चा, दूसरा ये जो खर्चा किया गया है वो ज़्यादा खर्चा जो गवर्नमेंट ने अपने आप का कमिट किया है वो उन चीज़ों के लिए भी किया है कि जो आगे जाके एसेट्स को बढ़ाएंगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर है। अगर जैसे कोई आदमी किराया ले, कर्जा लेके अगर मकान बनाता है तो वो अच्छी चीज़ मानी जाती है, अगर वो कर्जा लेके अपनी शादी करता है तो वो अच्छी चीज़ नहीं मानी जाती क्योंकि वो तो शादी में पैसा उड़ गया, कर्जा उड़ गया। अगर वो मकान बनाएगा तो उसका रेंट खत्म होगा, आगे उसके बच्चे, तो इट्स ए गुड थिंग। तो ऐसे ही इसलिए अगर हम डेफिसिट फाइनेंसिंग कर भी रहे हैं, अभी हम पैसा खर्च कर रहे हैं, करोड़ों रुपए अरबों रुपए खर्च कर रहे हैं, वो that is on capital expenditure कि हम एसेट्स बना रहे हैं जो कि आगे जाके हमारे देश के लिए लोगों के वो काम आएंगे। क्योंकि अभी अगर हम ये देखें कि पिछले 22 में और 21 और 20 21 में जो काम रहा और 22 में जो रहा, अगर इतने भूचाल आए, जिसको हम कहें भूचाल ही आए, जबकि जिन्होंने कहा कि जैसे आप देखिए श्रीलंका का क्या हाल हो गया, आप देखिए पाकिस्तान में क्या हो रहा है, आप देखिए चाइना की क्या ग्रोथ है, अगर इन कंट्रीज़ का हाल देखें और उस इतना सब कुछ करने के बावजूद हमारी कंट्री स्टिल अगर ये एस्टेब्लिश फैक्ट है कि हमारी ग्रोथ सिक्स पॉइंट समथिंग है, तो it's a big achievement. I think it's a good budget और ये पॉजिटिव ही है मेरे।
देखो, बजट का एक बड़ा पर्पस होता है कि जो अमीर और गरीब की खाई को पाटना, वो अमीर और गरीब की खाई को हम इस बजट से हम कैसे पाट पाए हैं, वो इस बजट में कहीं दिशा नहीं दिखती है। अगर आप हम कह रहे हैं कि आज हम 83 करोड़ रुपए, 83 करोड़ लोगों को हम सिर्फ खाना ही प्रोवाइड कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब आप 150 करोड़ जो भी आपकी कितनी आपकी जनसंख्या है उसमें से आपके 70% लोगों तो आपके आप, आप एडुकेट मीन्स नहीं है उनके पास।
पॉपुलेशन
एक तरफ हम कहते हैं कि हमारी कंट्री ग्रो कर रही है 6% या 7% से, दूसरे आपका 80% तबका या 70% तबका बिलो पॉवर्टी लाइन है जिनको आपने एक भी फूड, फूड, फूड तक की जिसकी अवेलेबिलिटी नहीं आ रही है। तो इस बजट के अंदर इस, इस खाई को पाटने का कोई जरिया होना चाहिए था, जो जरिया नहीं है। इवन इस बजट के अंदर एक और भी कहा गया है कि बड़े जो अब पूंजीपति हुए हैं उनको पहले जो टैक्स लगता था वो साढ़े बयालीस परसेंट के करीब लगता था, अब वो उन्होंने टैक्स घटा के उनतालीस परसेंट कर दिया गया है। जो कि देखो, अगर जहां अगर आप कह रहे हो कि किसी बड़ी पूंजीपति के पास जो अर्न ज़्यादा करता है उसके ऊपर ज़्यादा टैक्स लगना चाहिए, आप उसका टैक्स कम कर रहे हो, राहत पेश कर रहे हो उनको, और वो कहाँ राहत हो रही है वो एवरीबॉडी नोज इट कि कहाँ राहत हो रही है।
कम कर रहे
तो इसलिए इस बजट को थोड़ा सा हमें ये देखना चाहिए कि ग्रोथ इंजन की तरह देखना चाहिए और अमीर और गरीब के बीच की जो खाई है उसको कम करने के लिए देखना चाहिए।
जी। सर, शिक्षा और राशन की भी चर्चा की गई, तो क्या लग रहा है कि शिक्षा का स्तर बढ़ेगा? और जो अभी बात करी गई दूसरे बजट को लेकर के कि हाँ भाई राशन मुफ्त देते हैं, तो इस राशन जो मुफ्त देते हैं उसको राशन को पकाने के लिए जो गैस की बात करें तो गैस की महंगाई अभी आपको वाकई में पता होगी।
शिक्षा पे एक बहुत अच्छा कदम उठाया सरकार ने। उन्होंने एकलव्य स्कूलों की जो स्टार्टिंग करा है, जो भी उन्होंने कहा निर्मला सीतारमण जी ने अनाउंस किया है, उसमें अगर जो रेजिडेंशियल, अगर आप आपको तीस बत्तीस तैंतीस लाख बच्चों को आप एजुकेशन, रेजिडेंशियल एजुकेशन जो, अ, ट्राइबल्स और, अ, जो बैकवर्ड एरिया के अंदर वो स्कूल एस्टेब्लिश करेंगे, उससे हमारी जो बच्चों के उधर कैपेबिलिटी आएगी और उससे उसके माध्यम से शिक्षा का स्तर, अ, अचीव होगा।
कहा जा रहा है अमृत काल का जो ये महाबजट है, ये इसे पेश किया गया है, इससे गरीबों को काफ़ी राहत मिलेगी, किसानों को काफ़ी राहत मिलेगी या महिलाओं को काफ़ी राहत मिलेगी। ऐसा मुमकिन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा इसको तो आगे देखना ही पता चलेगा,
देखो, 2000
नहीं हो पाएगा।
लेकिन क्या आपको ऐसा लग रहा है कि वाकई में देश की अर्थव्यवस्था में सुधार होगा?
पाँच साल पहले एक वादा हुआ था कि 2022 में किसानों की आय हमारी डबल होगी, अब वो पाँच हज़ार दो हज़ार तेईस हो गया है। वो डबल तो नहीं है, इन्फ्लेशन के कारण उनकी आय अभी स्टेबल भी नहीं है बल्कि कम हो गई है, 25-30% अभी कल इकोनॉमिक सर्वे आया है। एमएसएमई का जो एक्सपोर्ट है 47% कम हुआ है 21-23 के अंदर। तो इसे हमें एमएसएमई को सेक्टर को और बढ़ाना चाहिए, उनको लोन्स और प्रोवाइड करने चाहिए और उनको ईज ऑफ डूइंग का, बिजनेस का ईज ऑफ डूइंग, अपनी जो इनकम टैक्स का जो टेररिज्म है, जीएसटी का जो टेररिज्म है, उससे उनको इजाज़त दिलानी चाहिए।
तो सर क्या
सर ये आपका
नहीं, ये तो देखिए, मैं तो कहूँगा कि ये वर्ड तो it's not appropriate to say that it's a terrorism, क्योंकि जीएसटी जब आया था उसके बहुत बहुत बड़ी ह्यू एंड क्राई नहीं हुई। It was accepted, very gracefully accepted. Demonetisation जब आया था that was very gracefully accepted. कोई ह्यू एंड क्राई नहीं हुई है, कोई पार्लियामेंट का घेराव नहीं हुआ था। तो गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं वो वेरी वेल एक्सेप्टेड। कहीं उसका पब्लिक ने किसी ने कोई विरोध नहीं किया, गवर्नमेंट के साथ रही है पब्लिक, आज भी पब्लिक के साथ ही है। तो हमारे मित्र ने कहा है कि जो टैक्स वगैरह का है वो उसका एक थॉट ये भी है कि कॉरपोरेट वगैरह है उसके ऊपर में सपोज करो टैक्सेस बढ़ाते हैं तो वो फिर पूंजी की फ्लाइट होने लगती है, दूसरी जगह वो पूंजी जाने लगती है। आज हमारे देश को पूंजी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, यहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, यहाँ उद्योग लगे, यहाँ व्यापार बढ़े, बड़ा व्यापार बढ़ेगा तो छोटा भी बढ़ेगा। मतलब जब बड़ी इंडस्ट्री ग्रो करेगी तो छोटी भी करेगी। वो इसलिए जब मारुति ग्रो करती है तो मारुति के सौ से ज़्यादा एंसिलरीज हैं जो मारुति को ऊपर डिपेंडेंट है, तो वो वो भी वो उनकी भी ग्रोथ हो रही है। तो वो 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 देख लीजिए आप आप और जो किसान के ऊपर तो फोकस है ही है, इसमें कोई बियॉन्ड डाउट है।
करना तो सर मैं तो एक ही लाइन में लेना सारा।
जो गवर्नमेंट पॉलिसी लेके आई थी वो अनफॉर्चुनेटली नहीं आने दिए।
किसानों पे सर क्या फोकस है? उनकी सब्सिडी और बिजली का कुछ इसमें हुआ है कुछ इजाफा?
नहीं, सब्सिडी किसान को डीबीटी जा रहा है, छः हज़ार रुपये ऑलरेडी जा ही रहा है, वो इंक्रीज हो रहा है। और एक चीज़ जो मतलब इग्नोर कर रहे हैं, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन का एक कॉन्सेप्ट गवर्नमेंट लेके आई हुई है। टेन थाउजेंड एफ पी ओ बन चुके हैं फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन। वो न कोऑपरेटिव है न कॉरपोरेट है, उनको कोई टेक ओवर भी नहीं कर सकता और ट्रिमेंडस उनको बेनिफिट दिए हुए हैं गवर्नमेंट ने, उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन को दिए हुए हैं। तो वो दूसरा कोऑपरेटिव मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव आ रही है, तो मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव आके आने से भी किसान एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रेड कर सकेंगे। This is a big benefit. इससे गवर्नमेंट की आय बढ़ेगी और क्या बढ़ेगा इससे।
सर, सीए विचार मंच जो है आज की जो मीटिंग हुई उस पर ही नए बजट को लेकर के जो चर्चाएँ हुई हैं, जरा उसके बारे में विस्तार से बताइए।
मैं एक मिनट, हाँ जी, हाँ जी, हम्म हम्म हम्म। देखिए, इस बजट में सरकार ने एक एक व्यक्ति का ध्यान रखा है। पीछे भी आप देख रहे हैं कि सरकार ने क्या किया, मेरे साथियों ने, दोस्तों ने बहुत कुछ आपको बताया और जनहित के अंदर ये बजट दिया गया है, ठीक है।
जी।
और ये जो प्रोग्राम है गवर्नमेंट का हमारा, ये 25 वर्ष तक, यानी कि केवल 2 वर्ष के लिए नहीं है, 4 वर्ष के लिए नहीं है, 25 वर्ष तक इसका एक बहुत बड़ा इफेक्ट, इंपैक्ट पूरे संसार को देखने के लिए मिलेगा। और बहुत सारी योजनाएँ गवर्नमेंट की चल रही हैं और उसी के अंतर्गत गवर्नमेंट आगे बढ़ रही है, क्योंकि एक साथ सारी चीज करना संभव नहीं है।
हाँ।
जो 70 वर्ष से, 75 वर्ष से हमको परेशानियाँ झेलनी पड़ी, गरीब और गरीब होता रहा। अब ऐसा नहीं है, सरकार एक एक गरीब का, अब देखा आपने एग्रीकल्चर के ऊपर भी देखा, मेरे दोस्तों ने बताया, एजुकेशन के ऊपर मेरे दोस्तों ने बताया, बहुत कुछ मेरे दोस्तों बता चुके हैं आपको।
जी।
तो मैं तो केवल दो सेंटेंस एक ही बात कहूंगा, सबका साथ सबका विकास, जैसा BJP ने नारा दिया, मोदी जी ने नारा दिया, उस नारे के अंतर्गत ही मोदी सरकार काम कर रही है।
हाँ। हाँ।
सर सबका साथ सबका विकास आप बोल रहे हैं, ये फेल ना, नारा दिख रहा है।
लेकिन ना, नारा कहीं ना कहीं फेल दिखाई दे रहा है सर।
अमीर का विकास और अमीर का ही विश्वास जीता जा रहा है।
नहीं ना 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 ना, अमीर का विकास नहीं है।
अभी सर ने अभी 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 सर ने कहा।
अमीरों, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अमीरों से पैसा लेकर गवर्नमेंट गरीब को दे रही है।
हम्म हम्म
आप ध्यान दीजिए, हमारे अब पीछे कोविड से कितने देश बर्बाद हो गए, हमारा देश ग्रोथ कर रहा है, ग्रो कर रहा है, हमारा देश आगे बढ़ रहा है।
हम्म
एक दिन वो नजदीक है जिस दिन हमारा देश सोने की चिड़िया कहलाएगा।
सर जब आपने
थोड़ा समय जरूर लगेगा
लेकिन अभी
आप कोरोना की सर अभी
इसमें।
उद्योगपतियों का ज़िक्र किया, अभी आपके साथी
आप कोरोना की बात कर रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
ने ही उद्योगपतियों का ज़िक्र किया कि उद्योगपति के जो टैक्स में जो है उनतालीस परसेंट कर दिया जाएगा, बयालीस परसेंट से हटा घटाकर, तो इसमें आप कहाँ से सबका साथ और सबका विकास देखने को
हम्म
नहीं देखिए, हर चीज का इफेक्ट एक दिन में दो दिन में नहीं आने वाला, उसमें थोड़ा टाइम लगता है।
मिल, मिल रहा है आपको?
अब जैसे हमारी सरकार ने सात आठ साल में, नौ साल में, आठ साल में जो किया है, अब उस चीज को देखिए ना, हमारी सरकार जो दूसरी सरकारें थीं वो सत्तर वर्ष में नहीं कर पाई, हमारी इस मोदी सरकार ने सात वर्ष में आठ वर्ष में सब कुछ करके दिखा दिया और आने वाले समय में इससे बहुत अच्छा होने वाला है।
सर गरीब और मजदूर की अगर हम बात करें तो वो बजट चाहे कभी भी आए, चाहे 2022 में जो रहा, जो दो हज़ार तेईस में जो आया, गरीब मजदूर हमेशा से पिसता रहा है, तो इनके लिए क्या वृद्धि होगी?
हाँ जी, हाँ जी। नहीं नहीं नहीं, देखिए आप, आप एक इस चीज को थोड़ा सा अच्छी तरह डीपली देखिए।
किसानों के भी आय की अगर बात करें। जी।
पहले जो स्थिति थी, आज की जो स्थितियां हैं, आज की जो हमारे गवर्नमेंट ने लक्ष्य लेके चली थी गवर्नमेंट, ठीक है, उसमें थोड़ा टाइम तो लगेगा ही लगेगा।
हाँ। सर किसानों की स्थिति तो बद से बदतर ही हुई है ना।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। पहले बहुत ज़्यादा आत्महत्याएं होती थी किसानों की, और अब तो आप शायद ही सुनते होंगे।
अब तो मन, अब तो मंत्री द्वारा हत्याएं कर
अब तो अब तो मंत्री
ना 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 ना,
दी जाती हैं।
मंत्री द्वारा हत्या कर दी जाती है सर।
नहीं नहीं नहीं, देखो ऐसा है कि एक चीज को, अच्छे काम को हमेशा बदनाम भी किया जाता है। ये नहीं है कि जो दिखता है वह सोना है,
आज के बजट को लेके क्या कहेंगे सर?
सोना पीला भी है।
आज के बजट को लेके क्या कहेंगे, क्या चर्चा सीधी?
बहुत बढ़िया है, बेस्ट बजट है, सबका मतलब जो है जन के हित में ये बजट है।
तो ये अमृतकाल की बजट की बात बता रहे हैं, तो वाकई में क्या अमृतकाल साबित होगा जनता के लिए?
बिल्कुल होगा।
ये अमृतकाल साबित होगा सर।
बिल अम, नहीं नहीं नहीं, मृतकाल नहीं, अमृतकाल होगा और मोदी जी के शासन में ही होगा।
ये दो साल में हो, पाँच साल में हो, देखो स्कीम क्या होता है, गवर्नमेंट आगे लेके चलती है, ठीक है। आज से कोई सौ साल पहले भी कुछ बातें सोची गई थी कि ये देश ऐसा बनेगा और वो बन रहा है।
कहाँ बन रहा है सर?
और भी राय और भी सर की राय लेते हैं
लोग महंगाई से त्रस्त हैं और लगातार बेरोजगारी बढ़ रही है
देखिए
सर की राय लेते हैं
छात्र।
आप आइए,
सर मैं
क्या कहते हैं?
तो सर
आप मुझे
मैं टैक्सेशन के
ये अभी जो मध्यम वर्ग के लिए लेकर भी
आप ही बोलो जो
टैक्सेशन
अभी बात
कहना है।
के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताना चाहता हूँ कि एक तो लिमिट जो है पहले फाइव लाख की थी अब सेवन लाख कर दिया।
जी। हाँ।
This is the better for salary person और जो है असेसी के लिए बहुत अच्छा किया है। पहले टीडीएस जो है थर्टी परसेंट करता था वो पीएफ जो ड्रॉ करते थे अब उन्होंने ट्वेंटी परसेंट कर दिया। This is very good और प्रिजम्पटिव टैक्स में जो पहले लिमिट थी उसको इन्होंने इंक्रीज किया हुआ है। अगर हम थोरोली अगर इसको हम रीड करें this this is very good budget for the person for the entrepreneurs for the assessee तो
लेकिन अगर सर अगर हम बात करें मध्यम वर्ग को लेकर के तो मध्यम वर्ग इसमें काफी ज्यादा पिसता था, अभी उसकी सुधार की भी बात की जा रही है, तो क्या वाकई में मध्यम वर्ग की स्थिति सुधरेगी?
नहीं, मैं टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ। टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो इन्होंने बहुत अच्छा दिया है, बहुत फेवरेबल बजट है और लिमिट भी इन्होंने इंक्रीज की हुई है और महिलाओं के लिए दो साल की स्कीम निकाली है, वो बहुत अच्छा किया है।
हाँ। हाँ।
ओवरऑल गुड बजट
क्या क्या सर आज बजट में क्या क्या रखा निर्मला मैडम ने?
मैंने टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू पर ज़्यादा ध्यान दिया, जैसे आपका लिमिट इन्होंने इंक्रीज की है और टीडीएस का इन्होंने रिड्यूस किया है, जो वीक वीकर सेक्शन होते हैं उनके लिए बहुत बेनिफिट, और बाकी अदर लिमिट इन्होंने बढ़ाई है सेक्शन 44 एडी में, तो टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा किया है।
सर अभी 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 सर जो गए हैं, अभी उन्होंने कहा था कि अमीर और गरीब की खाई को कम करना है,
मैं टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बता सकता हूँ, टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से this is very good budget.
Good budget, लेकिन लेकिन जो अमीर गरीब की खाई है वो बढ़ती हुई नजर नहीं आ रही है।
हाँ, फॉर फॉर द असेसी। नहीं नहीं, उसके बारे में क्या
गरीब और गरीब हो रहा है और अमीर और अमीर हो रहा है।
तो सर इतना तो आप बता ही इतना इतना तो आप बता ही सकते हैं गरीब और मजदूरों के लिए क्या ये बजट अच्छा साबित होगा?
नहीं नहीं देखो टैक्सेशन के टैक्सेशन के टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से this is a very good budget.
तो गरीब गरीब और मजदूरों के लिए
पब्लिक
Sir मैं उसके नहीं नहीं देखो उसके बारे में मैं केवल टैक्सेशन का एक्सपर्ट हूँ, मैं टैक्सेशन के बारे में आपसे बता
क्या ये अच्छा साबित होगा?
टैक्स में कुछ लोगों को
सकता बहुत रिलीफ मिला है, बहुत रिलीफ दिया है उन्होंने टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, और आम जनता को भी, इंडिविजुअल को भी, मिडिल को, सबको टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से।
आम जनता पहले लाइनों में लगे लोग रहते थे टैक्स में क्या मतलब किस तरीके के जो कि लोगों को आराम से।
पहले पहले टीडीएस थर्टी परसेंट करता था पीएफ निकालने पर, अब टीडीएस ट्वेंटी परसेंट उन्होंने रिड्यूस कर दिया, तो आम आदमी पे तो फर्क पड़ा ना, तो उसको बेनिफिट मिलेगा नेचुरली। अब पहले फाइव लाख की लिमिट थी, अब सेवन लाख कर दिया, तो बेनिफिट किसको जा रहा है? असेसी को जा रहा है। ऐसा नहीं है, इंडिविजुअल बेनिफिट सबको मिल रहा है। पहले लिमिट थी फोर्टी फोर ए डी के अंदर, उसकी लिमिट बढ़ा दी उन्होंने, तो अल्टीमेटली बेनिफिट, मैं यही कहना चाहूँगा मैडम टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से।
टैक्सेस के हिसाब से तो आप गुड बता रहे हैं, लेकिन अमीर और गरीब की खाई भरती हुई नजर नहीं आ रही है अभी भी।
मैडम मैं ज़्यादा मैं I am not economist, तो अब I can't analysis this provisions वगैरह।
Thank you very much.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
चलिए। Thank you.
तो ये थे हमारे साथ तमाम एक्सपर्ट्स जो अभी बजट पे अपनी राय रखी। तो टैक्स के बारे में भी हमने जाना, किसानों के बारे में भी जाना और तमाम गृहिणी जो घर में गैस चूल्हा चलाती हैं उनके बारे में भी जाना। तमाम ऐसे बजट्स जो लाए गए हैं सीता निर्मला निर्मला सीतारमण के द्वारा, उस बजट को आज यहाँ पेश कर दिया गया है और तमाम एक्सपर्ट्स हमारे साथ थे, तो उसी पे आज राय और चर्चा रखी गई। तो इसी के साथ देखते रहिए Janhit Awaz, मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ में पूजा, आईटीओ दिल्ली।